श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज somvati amavasya है। somvati amavasya का पर्व बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि जो somvati amavasya होते हैं, इस दिन अगर कुछ उपाय, कुछ ऐसे कार्य कर लिए जाए जिनको करने से इंसान की जीवन की सभी प्रकार की समस्या के साथ साथ इंसान की आर्थिक समस्याओं की भी निवारण हो सकता है। ऐसे में दोस्तों, आज somvati amavasya है और इसी के साथ साथ बहुत ही अच्छा संयोग बन रहा है। आज शनि जयंती है, आज वट सावित्री के व्रत पड़ रहे हैं और आज का सोमवार का दिन है, बहुत ही अच्छा दिन है और बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। इस रात्रि में आप लोगों को मात्र तीन काली मिर्च का एक छोटा सा उपाय करना है। दोस्तों, जो काली मिर्च होती है, काली मिर्च का बहुत ही अचूक कार्य होते हैं। काली मिर्च का प्रयोग बहुत से बड़े बड़े टोटकों में और बड़े बड़े उपायों में किया जाता है। काली मिर्च खाने में भी काम में ली जाती है और इसी के साथ साथ काली मिर्च कुछ पूजा पाठ और उपायों में भी काम में ली जाती है। ऐसे में ही दोस्तों, आज somvati अमावस्या का दिन है। आज की रात्रि में हम आप लोगों को काली मिर्च का उपाय बताने जा रहे हैं। लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें। हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें। तो दोस्तों, आज रात्रि में आप लोगों को एक कपूर लेनी है, एक कपूर काली कपूर आप लोगों को लेनी है। याद रखना है कि काली कपूर आप लोगों को एक लेनी है। काली कपूर को एक लेने के बाद में आप लोगों को अपने रसोई घर में आप लोगों को जाना है। रसोई कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी का निवास ज़्यादातर रसोई घर में होता है, तो आप लोगों को अपने रसोई घर में जाना है। रसोई घर में जाने के बाद में आप लोगों को किसी अच्छी सी जगह पर उस कपूर को, काली कपूर को रखकर जला देनी है और उस काली कपूर के ऊपर आप लोगों को माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए, भगवान श्री हरि विष्णु का स्मरण करते हुए, आज सोमवार का दिन भी है और भगवान शिव का स्मरण करते हुए और शनिदेव का स्मरण करते हुए, शनिदेव का स्मरण आपको लोगों को अवश्य ही करना है। सभी जीवन की परेशानी हटेंगी और आपके ऊपर शनि की पनौती होगी तो वह भी दूर होगी। इनका स्मरण करते हुए आप लोगों को उन तीन काली मिर्चों को कपूर के ऊपर गिराकर जला देनी है और फिर आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं करना है। कपूर और वो जो काली मिर्च जले तब तक आप लोगों को शनिदेव का स्मरण करना है, भगवान श्री विष्णु का स्मरण करना है। ऐसे में दोस्तों आपके जीवन की सभी प्रकार की समस्या दूर होंगी और आप लोगों को आर्थिक फल की प्राप्ति होगी। तो आज का यह उपाय अवश्य करें। वीडियो अच्छी लगी वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।